नमस्ते, मेरा नाम लक्ष्मन है और मेरा नाम लिधी और आज हम मिलके आपको एक कहानी सुनाने वाले हैं इस कहानी को लिखा है महेंद्र सिंग ठाकुर ने और इसके प्यारे प्यारे चित्र बनाए हैं शुभम लखेरा ने इस कहानी का नाम है भूल गई गुण्जो मा बोली बिटिया जरा पान भर दे गुण्जो बोली नहीं मुझे स्कूल जाना है पिताजी बोले बिटिया जरा बैल चरा दे गुण्जो बोली नहीं मुझे स्कूल जाना है भईया बोले गुण्जो मेरी गेंद ढून दे गुण्जो बोली नहीं मुझे स्कूल जाना है दादा बोले बेटी मेरी लाठी ला दे गुंजो बोली नहीं, मुझे स्कूल जाना है दादी बोली बेटी मेरी दवा तो दे दे गुंजो बोली नहीं, नहीं, मुझे स्कूल जाना है बच्चे बोले अरे कहां जा रही है गुण्जो गुण्जो वोली स्कूल बच्चे हसे लेकिन आज तो रवीवार है तो कैसी लगी कहानी अच्छी थी ना आओ अब इस कहानी पे थोड़ी बातचीत हो जाए तुम्हें क्या लगता है गुण्जो स्कूल जाने के लिए इतनी साहित क्यूं थी जब तुम स्कूल जाते हो तो तुम्हें कैसा लगता है सब बच्चे जोर से हसने क्यूं लगे तुम्हें क्या लगता है अब गुण्जो क्या करेगी